Hi everyone, Supreme Court Junior Court Assistant Tier 2 descriptive paper की सेकंड क्लास के अंदर मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। कल हमारी फर्स्ट क्लास थी और कल की क्लास के अंदर 30 मार्क्स का पैसेज जो आता है उसके बारे में हमने जाना था। आज सेकंड क्लास के अंदर हम बात करेंगे प्रेसी राइटिंग के बारे में। अगर मैं मार्किंग स्कीम की बात करूं तो आपका जो पैसेज होता है वो यहाँ पर 30 नंबर का पूछा जाता है, जिसके अंदर आपके 6 सवाल और एक सवाल 5 नंबर का आपसे पूछा जाता है। अगर बात करें प्रेसी राइटिंग की, सो प्रेसी राइटिंग के अंदर आपसे 30 नंबर का आपका आता है और इसके अंदर आपको समरी जो होती है वो यहाँ पर लिखनी होती है। सो टोटल पैसेज और आज की क्लास, मतलब कि फर्स्ट और सेकंड क्लास को मिलाकर 60 नंबर का काम यहाँ पर कैसे करना है वो आप सीख जाएंगे। सो अब बिना किसी देरी के आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे what do you mean by précis writing, कि आप प्रेसी राइटिंग से क्या समझते हैं, क्या होती है précis writing. So précis writing is a summary of a comprehensive passage. जो एक पैसेज आपको दिया होता है उसकी एक समरी होती है that is suppose to cover all the details and important aspects of the passage and convey the summary with the use of minimal words. वो कहता है कि जो प्रेसी राइटिंग होती है वो आपकी एक समरी होती है किसी पैसेज की, जिसके अंदर आपको कम से कम वर्ड्स के अंदर जो एक ऐसी चीजें लिखनी होती हैं, ऐसी डिटेल्स कन्वे करनी होती है जिसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स होते हैं वो कवर यहाँ पर होने चाहिए। अगर मैं इसको सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो एक पूरी कहानी, अगर मैं पूरी कहानी मतलब कि अगर मैं रामायण का एग्जाम्पल आपको देता हूं कि भाई रामायण आपने स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखते हो और उसके बाद अगर मैं कहता हूं इसके ऊपर आपको प्रेसी राइटिंग के फॉर्म में इसको लिखना है, समरी लिखनी है, तो आप क्या लिखेंगे? राजा दशरथ के पुत्र थे श्री राम, उनको वनवास मिला, सीता हरण हुआ, उन्होंने सुग्रीव से मित्रता की, समुद्र पर पुल बनाया और जो रावण है उसका वध किया और उसके बाद वो अयोध्या में लौट आए। तो मिनिमम जो चीज़ है वो सारी डिटेल्स कवर करके आपने इस पूरी स्टोरी को एक छोटे से पांच छह लाइनों के अंदर आपने समझा दिया कि एक्चुअल में रामायण है क्या, ठीक है। सो सेम चीज यहां पर प्रेसी राइटिंग है कि एक पूरा पैसेज आपको दिया जाएगा और उसको पूरा 600, 500, 600 वर्ड्स का जो पैसेज होता है उसको सिर्फ आपको 150 वर्ड्स के अंदर लिखना होता है। अगर मैं 2017 की बात करूं तो 2017 के अंदर यहां पर 30 मार्क्स का आपके पास आया था और यहां पर आपको प्रेसी करनी थी फॉलोइंग पैसेज की और आंसर आपका है वो 150 वर्ड्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बट यहाँ पर 160 वर्ड्स के आसपास या 155 वर्ड्स के साथ भी आप लिखते हैं तो भी आपका गलत यहां पर नहीं होगा। सो जो पैसेज दिया गया था 2017 के अंदर वो आपको दिया गया था डेमोक्रेसी के ऊपर, मतलब कि लोकतंत्र के ऊपर आपके, ठीक है। सो यहां पर ये पैसेज आपके सामने है, इसका ब्रीफ मैं एक बार आपको बता देता हूं।
डेमोक्रेसी जो है वो कहता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप का एक बेसिक फीचर होता है। यहाँ पर कोई भी डबल ओपिनियन नहीं है, दो राय नहीं है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है वो हेल्दी डेमोक्रेसी की ग्रोथ के अंदर एक योगदान देते हैं। The fair denotes equal opportunity to all people. Fair का मतलब है इक्वल अपॉर्चुनिटी सभी पीपल्स को देना, सभी लोगों को देना। Universal adult suffrage conferred on the citizen of India by the constitution had made it possible for these millions of individual voters to go to polls and thus participate in the governance of our country. तो यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो यहाँ पर आपको क्या प्रोवाइड करवाता है, कुछ राइट्स यहाँ पर प्रोवाइड करवाता है कि आप जितने भी मिलियंस ऑफ लोग हैं वो पोल करने के लिए, मतलब वोटर, जितने भी वोटर्स हैं वो पोल कर सकते हैं और यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं भारत की किसके अंदर, जो गवर्नेंस है आपकी गवर्नमेंट है उसके अंदर। For democracy to survive it is essential that the best available man should be chosen as people's uh, representative for proper governance of the country. कहते हैं कि आप यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि जो डेमोक्रेसी या जो लोक लोकतंत्र है वो जीवित रहे तो उसके लिए यहाँ पर एक ऐसे आदमी को चुनना चाहिए जो आपके, जो बिल्कुल सही मायने में जो लोगों का प्रतिनिधित्व कर सके, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर बात करें, और ये कैसे अचीव होगा कि एक ऐसे आदमी को चुनना जिसके high moral and ethical value जो जिनके जिसके जो विचार है या जिसकी जो, जिसके जो टर्म्स एंड कंडीशन अपनी लाइफ को लेकर जो कुछ रूल रेगुलेशन होते हैं वो हाई हो, बहुत अच्छे हो, और जो, जो, और जो इलेक्शन जीत के आए किसके पॉजिटिव वोट्स के ऊपर, लोगों के समर्थन के ऊपर, ठीक है। So thus in a vibrant democracy, एक, एक उज्जवल डेमोक्रेसी के अंदर the voter must be given an opportunity to choose none of the above NOTA button. कहता है कि अगर आपको एक ऐसी डेमोक्रेसी के अंदर अगर आप नहीं चाहें, जरूरी नहीं हो कि आप लोगों को चुने ही, आपके पास एक ऐसा ऑप्शन भी होना चाहिए कि जिसमें आप नन ऑफ द अबव, मतलब कि नोटा का बटन भी होना चाहिए, जिससे कि आप ना चाहें किसी को तो आप ना भी चुनना चाहें तो आप ना भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आपको किसी के लिए वोट देना ही देना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से क्या होगा, ये कंपेल करेंगी पॉलिटिकल पार्टीज को, मतलब कि उन्हें फोर्स करेंगी कि एक अच्छा कैंडिडेट जो है उसको किस पे उतारा जाए, ग्राउंड के ऊपर उतारा जाए, ठीक है। The situation palpably tell us the dire need of negative voting. So यहाँ पर जो सिचुएशन है वो यहाँ पर डायर नीड बताती है, जरूरी है नेगेटिव वोटिंग की। यहाँ पर no doubt the right to vote is a statutory right, but it is equally vital for recollect that this statutory right is the essence of डेमोक्रेसी, ठीक है, कि भाई ये एक आपका जो है ये राइट है आपका, एक आपको जो राइट प्रोवाइड किया गया है, लेकिन ये जो डेमोक्रेसी है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा एसेंशियल यहाँ पर है, ठीक है। सो ये यहाँ पर जो पैसेज है ये पूरा दिया हुआ है आपको यहाँ पर वोटिंग के ऊपर। आपको ये समझ में आ गया कि जो एम है वो किसके ऊपर है, आपका वोटिंग के ऊपर, ठीक है। सो यहाँ पर क्या रहा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो thus it is necessary to keep in mind these facts while deciding the issue at hand. Democracy is all about choices. जो डेमोक्रेसी है वो सारा चॉइसेस के होता है, बट चॉइसेस बेटर एक्सप्रेस हो सकती हैं जब आपके जो वोटर्स हैं उनको अपॉर्चुनिटी दी जाए कि वो अपनी बात को रख सकें, ठीक है, विदाउट इम्पोजिंग लिस्ट रिस्ट्रिक्शंस के उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस जो है वो कम होनी चाहिए, बिना किसी भेदभाव के वो अपनी राय को रखें, ठीक है, और अपनी एबिलिटी हो उनके अंदर, इस सारी एबिलिटी के बेस पर वो अपनी चॉइस बना सकें। नोटा बटन जो है वो भी यहाँ पर ईवीएम में देना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर नेगेटिव वोटिंग की बात की है कि आप नेगेटिव वोटिंग भी होनी चाहिए कि आप किसी के खिलाफ नेगेटिव वोटिंग भी यहाँ पर कर सकते हैं, कि जरूरी नहीं कि आप पॉजिटिव वोटिंग ही करो, कोई कैंडिडेट आपको पसंद नहीं है तो आप उसको नेगेटिव भी दबा सकते हो कि हाँ हम इससे सहमत नहीं है, ऐसी भी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। Free and fair election is basic structure of constitution का फेयर एंड फ्री इलेक्शन जो होता है वो यहाँ पर इसका बेसिक स्ट्रक्चर होता है कॉन्स्टिट्यूशन का। इसके अलावा ये कहता है right of elector to cast his vote, जो राइट होता है एक वोटर का कि वो अपने वोट को दे सकता है, वो कैसे होना चाहिए, विदाउट फियर, बिना बिना डर के, ठीक है। और उसके रेप्रेजल, रेप्रेजल का मतलब यहाँ पर होता है पनिशमेंट, विदाउट पनिशमेंट, ठीक है। सो रेप्रेजल का मतलब होता है पनिशमेंट के बिना भय के, बिना किसी सजा के। एंड ड्यूरेस का मतलब यहाँ पर होता है दबाव के, ठीक है। और कोरेशन का मतलब यहाँ पर यह भी क्या होता है, आपके प्रेशर के ऊपर, किसी के दबाव के ऊपर, भय के अंदर, ठीक है। सो इनके, इनसे अलग ये जो ओपिनियन है वो वोटर्स को मिलनी चाहिए कि वो बिना किसी भय के, बिना किसी डर के अपना वोट जो है वो यहाँ पर डाल सकते हैं। So it's all about the democracy and the importance of the election. So यहाँ से समझ में आ गया कि ये जो पैसेज है ये डेमोक्रेसी के अंदर, डेमोक्रेसी के अंदर यहाँ पर है importance of, importance of fair and free election, ठीक है। सो ये जो पैसेज है ये है डेमोक्रेसी और उसके अंदर importance of fair and free आपके इलेक्शंस के ऊपर। अब यहाँ पर आपको प्रेसी राइटिंग करनी है, मतलब आपको पैसेज समझ में आ गया, मैंने बता दिया है, अपने वर्ड्स के अंदर डेढ़ सौ शब्द में इसको लिखना है। अब कैसे लिखना है मैं आपको बताता हूँ, चलिए। अब यहाँ पर जो है ये मैंने अपना लिख रखा है, ठीक है, वही जैसा मैं हमेशा लिखता हूँ पेज के ऊपर, सेम वैसे ही मैंने यहाँ पर ये लिख लिया है, आपके सामने है। अब हम इसको देखते हैं कि डेढ़ सौ वर्ड्स के अंदर हम इसको कैसे लिखते हैं। देखिए, democracy is often described as the government of the people. Democracy जो होती है वह आमतौर पर डिस्क्राइब की जाती है गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, मतलब लोगों की सरकार, लोगों के लिए सरकार और लोगों के द्वारा सरकार, ठीक है। लोगों के द्वारा चुनी जाती है, लोगों के लिए चुनी जाती है और लोगों की सरकार होती है। Democracy is the important feature of our constitutional setup and free and fair election are the backbone of healthy democracy. जो, अ, डेमोक्रेसी है उसका एक इंपॉर्टेंट फीचर, इंपॉर्टेंट फीचर है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप का, और free and fair election are the backbone of healthy democracy यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हमारे सैंतीस वर्ड हो गए हैं, सैंतीस वर्ड यहाँ पर मैंने लिख दिए हैं। Every citizen have right to vote and thus participate in the governance of our country by choosing the best available man as people's representative for proper governance of country, ठीक है। कहता है इसके अंदर right to vote every citizen का हक है राइट टू वोट का, और वो पार्टिसिपेट कर सकता है सरकार के अंदर, कैसे, एक सही आदमी को चुनकर लोगों का प्रतिनिधित्व करने के लिए, ठीक है। इन एन वाइब्रेंट डेमोक्रेसी, एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी में, एक उज्जवल डेमोक्रेसी के अंदर voter must given an opportunity to choose none of the above, nota, nota for a sound and healthy democracy. एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी के अंदर वोटर्स को अपॉर्चुनिटी दी जानी चाहिए कि वो किसी को ना भी चुन सके, जरूरी नहीं उसको वोट डाल के ही आना है। Democracy is all about choices. Democracy जो होती है वो ऑल अबाउट चॉइसेस, मतलब अपनी चॉइस की चीज है। This choice can be better expressed if the voter get an opportunity to, uh, verbalize themselves unreservedly and by imposing least restrictions to make choices. तो कहता है कि जो डेमोक्रेसी है वो एक चॉइसेस के बेस पर होती है, और ये चॉइसेस आपकी कैसे होनी चाहिए, बिना रिजर्व, किसी के लिए रिजर्व हुए बिना, और साथ में ही उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन भी कम होनी चाहिए कि तुम ये नहीं बोलोगे, ये नहीं बोलोगे, खुलकर अपनी बात डेमोक्रेसी में वोटर्स जो है वो बोलना चाहिए, ऐसी डेमोक्रेसी होनी चाहिए। Free and fair elections is the basic structure of the constitution. यहाँ पर 123 वर्ड हो गए थे। जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन है वो बेसिक स्ट्रक्चर है किसका, कॉन्स्टिट्यूशन का, and it includes right to elector to cast his vote without fear. और एक, एक आपको राइट देता है कि जो वोटर है वो बिना भय के अपने वोट को डाल सके, कि जिससे मुझे डालना है तो डालना है, नहीं डालना तो नहीं डालना। So we can say that election is very important for the democracy. So हम कह सकते हैं कि इलेक्शन डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छा है, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है। Without fair and free election, without fair and free election, बिना फेयर एंड फ्री इलेक्शन के democracy can not grow healthy and unfair. जो लोकतंत्र है वो हेल्दी नहीं रह सकता और अनफेयर मतलब कि बिना किसी अनफेयर ग्रो नहीं कर सकता, ठीक है। सो यहाँ पर Can not grow healthy and fair है भाई, ये अनफेयर नहीं होगा, फेयर यहाँ पर आएगा, ठीक है। चलिए, सो ये चीजें आपको यहाँ पर समझ में आ गई है कि मैंने यहाँ पर 160 वर्ड्स के अंदर इसको लिखा है, बेस्ट लाइंस को चूज करके यहाँ पर कि आप कैसे लिख सकते हैं। अब आपको ये आइडिया आ गया होगा कि मैंने वही पैसेज जो आपको पढ़कर सुनाया था उसमें से कैसे लाइनें चूज यहाँ पर की हैं। अब ये हो गया 160 वर्ड्स के अंदर। अब इसके साथ ही अब आपको पता है कि भाई एक चीज आप लिखते हो तो आपको लगता है कि आप और बेटर भी लिख सकते हो। सो सेम चीज मैंने दोबारा भी लिखी है, एक और सेकंड इसका लिखा है जिससे कि आपको और हेल्प मिल सके, उसको भी एक बार हम देख लेते हैं। ये यहाँ पर दूसरा जो मैंने 155 वर्ड्स के अंदर लिखा है इसको, ठीक है। चलिए देखिए, democracy is often described as the government of people, for the people and by the people. ये चीज आपको समझ में आ गई, पीछे भी समझाई थी, सेम चीज रखी है। For the growth of a healthy democracy election are very important. Healthy democracy की ग्रोथ के लिए इलेक्शन बहुत जरूरी है, ठीक है। Free and fair elections are the backbone of the democracy. Free and fair जो इलेक्शंस होते हैं वो रीढ़ की हड्डी है डेमोक्रेसी की। एवरी सिटीजन, प्रत्येक नागरिक को have the right to vote, अपने वोट करने का अधिकार है, and thus participate in the governance by choosing man of high moral and ethical values as people's representative. So यहाँ पर और वो इस तरीके से सरकार में भागीदारी कर सकता है एक उच्च आपके विचारों वाले व्यक्ति को चुनकर, किसके लिए, लोगों का प्रतिनिधित्व करने के लिए, ठीक है। चलिए, इन ए वाइब्रेंट डेमोक्रेसी, एक वाइब्रेंट उज्जवल डेमोक्रेसी के अंदर voter must be given an opportunity to choose none of above NOTA. उनको एक ऑप्शन दिया जाना चाहिए कि वो किसी को ना भी चुन सके, which compel the political parties to nominate a sound candidate and voter will be empowered to express their choice without fear and restrictions. कहता है कि यहाँ पर वो कंपेल करेगा, मतलब वो उनको विवश करेगा पॉलिटिकल पार्टीज को कि वो एक अच्छा उम्मीदवार उतारे मैदान के अंदर, और साथ में ही इंपावर्ड, इंपावर्ड का मतलब पावरफुल बनाएगा किसको, वोटर्स को, किसके लिए, कि वो अपनी जो चॉइस है उनको बिना भय के और रिस्ट्रिक्शंस मतलब दबाव के क्या कर सके, एक्सप्रेस कर सके। 102 शब्द यहाँ पर हो गए हैं। The right to cast negative vote at the time of election can bring change in system. जो नेगेटिव जो वोट है at the time of voting, अगर आप रखते हो या अवेलेबल करवाते हो तो वो सिस्टम के अंदर चेंज ला सकता है। And the integrity, integrity of the democracy will be maintain, और जो प्रतिष्ठा है लोकतंत्र की, जो मान सम्मान है वो भी यहाँ पर बचा रहेगा। So we can say for the growth of healthy democracy, for the growth of healthy democracy मतलब एक अच्छे तंदुरुस्त लोकतंत्र के लिए election is a vital part of it. Elections जो है वो इसका एक महत्वपूर्ण पार्ट्स हैं। Fair and free, free, uh, fair and free election, और यहाँ पर आप ऐड कर लेना भाई election, fair and free election and to maintain the integrity of the democracy एक मिनट, यहाँ पर एक लाइन हमसे मिस हो गई है, free and fair elections and to maintain the integrity of the democracy every citizen use their right to vote. ठीक है, चलिए भाई ये जो फ्री एंड फेयर वाला है ना, ये यहाँ से आपको हटाना पड़ेगा। ठीक है, ये फ्री एंड फेयर यहाँ पर था, डेमोक्रेसी के बाद यहाँ पर आपका लग रहा था, ये यहाँ पर गलती से फुल स्टॉप के बाद टाइपिंग एरर हो गया। क्या होगा देखिए, मैं दोबारा एक बार बता देता हूं। So we can say for the growth of healthy democracy, healthy एक तंदुरुस्त लोकतंत्र के लिए इलेक्शन से पहले आपको लगाना है free and fair, free and fair election. ठीक है, क्योंकि इलेक्शन जो है वो फ्री एंड फेयर होने चाहिए। So free and fair election is a vital part of it, इसका जो है एक महत्वपूर्ण पार्ट है। और इसके बाद यहां पर ये कोमा आ गया और इसके बाद एंड से शुरू कर देना है, and to maintain the integrity of the democracy, democracy के मान सम्मान को बचाने के लिए एवरी सिटीजन, प्रत्येक नागरिक को should use their right to vote, अपने मताधिकार का प्रयोग यहां पर करना चाहिए। और 155 वर्ड्स के अंदर यहां पर ये क्या हो गया है, कंप्लीट यहां पर हो गया है। ठीक है भाई, सो यहां पर आपको डेमोक्रेसी के ऊपर मैंने दो यहां पर प्रेसिस करके दिखा दिए हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये प्रेसी कैसे लिखा जाता है, कैसे इफेक्टिव तरीके से आप यहां पर लिख सकते हैं। ठीक है, सो ये चीज आपको यहां पर पता लग गई है। अब अगर आपको करना क्या है, अब आपको होमवर्क है, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं सीरियस मूड में तो आप कर सकते हैं, और जो आप लिखते हैं वो मुझे Fun Learn by Anuj Telegram के ऊपर आप मुझे सेंड वहां पर कर सकते हैं, आपका चेक कर दिया जाएगा। अब आपको, अब आपको right to vote, right to vote, ठीक है भाई, याद रखना इसको, राइट टू वोट के ऊपर प्रेसी आपको करनी है। डेढ़ सौ शब्द के अंदर आपको कोई कहीं से भी कोई भी राइट टू वोट का जो आपको आता है, डेढ़ सौ वर्ड के अंदर आपको प्रेसी करनी है। Important important facts right to vote के अंदर आपको लिखने हैं, और उसको लिखने के बाद आप मुझे यहाँ पर Fun Learn by Anuj Telegram channel के ऊपर सेंड कर सकते हैं। ठीक है, सो आज की सेकंड क्लास यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है, और जो कल की थर्ड क्लास होगी उसके अंदर हम यहाँ पर करेंगे ऐसे भाई आपका, ठीक है, ऐसे राइटिंग यहाँ पर हम करेंगे जिसके अंदर जो 2017 के अंदर पांच दिए थे, सो हम पांच के पांच ही यहाँ पर कल की क्लास के अंदर देखेंगे कि ऐसे कैसे इफेक्टिव हम यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, सो सब तक के लिए आप तैयारी करते रहिए, और साथ में ही आप जितने भी लोग हैं जो तैयारी कर रहे हैं उनको भी ये वीडियो शेयर कर देना, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव की क्लास आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी यूट्यूब के ऊपर। सो अगर आप तैयारी नहीं करते हैं तो आप अगर क्लियर भी कर लेंगे टीयर वन तो टीयर टू में रह जाएंगे, क्योंकि अगर आपको इफेक्टिव लिखना नहीं आएगा सो वहाँ पर आपके सौ में से नंबर आएंगे बीस तीस, और फिर उस कंडीशन में आप कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाएंगे। सो अच्छे से तैयारी करो, कोई शर्म नहीं है कि आप स्टार्टिंग में गलतियां करते हैं, आप गलत लिखोगे और आप मेरे पास सेंड कर दोगे कि सर कहेंगे कि अरे यार तूने तो सारा ही गलत लिख रखा है, तुझे तो अंग्रेजी नहीं आती, तुझे तो ये नहीं आती। बिल्कुल मत घबराइए, दुनिया में किसी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता, ठीक है। Life is all about to learning, आपको सीखना है, आप बिंदास करें। अगर आप यहाँ पर, अ, जेसीए बन जाएंगे तो उसके बाद आपसे कोई याद नहीं रखेगा कि भाई आपने गलत लिखा था सही लिखा था, सब याद रखेंगे आप junior court assistant की पोस्ट के ऊपर बैठे हुए हैं। सो अच्छे से तैयारी करो, मन लगा के करो, कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और राइट टू वोट के ऊपर आपको डेढ़ सौ वर्ड्स के अंदर प्रेसी जरूर लिखनी है, ठीक है। सो फिलहाल के लिए क्लास में इतना ही, बीस मिनट की आपकी क्लास हो चुकी है। सो कल की क्लास में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you so much, नमस्कार।